नमस्कार, मैं निशांत पाराशर Resonance के बिहाफ पे आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आज हम लोग एक टॉपिक पे बात करने वाले हैं, वो है रेजो स्टार्ट। जैसा कि आप सब जानते हैं कि रेजो स्टार्ट Resonance का एक फ्लैगशिप इवेंट है जो 2012 से 2012 में इसकी पहली शुरुआत की गई थी Resonance में, और 2012 से लेके 2022 इस साल इसके 10th Edition हम लोग करवाने जा रहे हैं। तो इस एग्ज़ाम के बारे में इसकी क्या खूबियाँ हैं, क्या विशेषताएं, क्या ब्यूटी इस एग्ज़ाम के बारे में, इसके बताने के लिए मैं आज आपके सामने पेश हुआ हूँ। जैसा कि सब जानते हैं कि रेजो स्टार्ट एग्ज़ाम हमारा क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक के बच्चों के लिए है। अमूमन जो एग्ज़ाम होते हैं वो क्लास फिफ्थ टेंथ तक के बच्चों के लिए होते हैं, लेकिन ये पहला ऐसा एग्ज़ाम है, या ऐसा कहें कि इस एग्ज़ाम की जो खूबसूरती वो है कि ये क्लास सिक्स से लेके ट्वेल्थ तक के बच्चों के लिए है। और ट्वेल्थ वाले बच्चों में भी जो स्ट्रीम है हमारे, इसके स्ट्रीम हमने अलग-अलग स्ट्रीम है, जैसे इसमें साइंस वाले बच्चे भाग ले सकते हैं, आर्ट्स वाले भाग ले सकते हैं और, और कॉमर्स वाले भाग ले सकते हैं, ह्यूमैनिटीज़ वाले भी, यानी साइंस के अलावा और भी सेक्शन के बच्चे इस एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इस एग्ज़ाम का नाम ही मैंने रखा है Rezo start student talent reward examination. तो अगर वास्तव में स्टूडेंट का टैलेंट हमें रिकॉग्नाइज करना है तो वो सभी स्ट्रीम के बच्चों के लिए होना चाहिए। तो ये एग्ज़ाम साइंस के अलावा आर्ट्स एंड कॉमर्स के लिए बच्चों के लिए भी है। इसकी कमिंग जो डेट से हम लोग जो अगर बात कर रहे हैं, 16 अक्टूबर को ये एग्ज़ाम ऑनलाइन होने जा रहा है और देश के विभिन्न कोनों में विभिन्न स्कूल में ये ऑफलाइन आयोजित किया जा रहा है। हमें राजस्थान, एमपी, बिहार, यूपी, हर स्टेट की में, हर स्कूल में बच्चों का, स्कूल का और पेरेंट्स का बहुत अच्छा सहयोग मिल रहा है कि बहुत अच्छे बच्चे इस एग्ज़ाम में बहुत अच्छी तरह से और बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट कर रहे हैं। सबसे अच्छी बात एग्ज़ाम की एक ये भी है कि इस एग्ज़ाम के प्राइस बहुत अच्छे हैं। मोस्टली एग्ज़ाम जो कराए जाते हैं वो कराए जाते हैं सिर्फ प्राइजेस के लिए। इस एग्ज़ाम में तीन कैटेगरी के प्राइजेस हमने दिए हुए हैं। पहला कैश रिवॉर्ड, यानी हर बच्चा जो भी इसमें पार्टिसिपेट करेगा, यानी हर क्लास के टॉप 200 बच्चों को हम लोग देंगे कैश रिवॉर्ड। इसके अलावा इसमें एजुकेशन टूर्स हमने दिए हुए हैं कि टॉप फाइव बच्चे, हर क्लास के टॉप फाइव बच्चों को हम एजुकेशन टूर पे लेके जाएंगे। इसके अलावा स्पेशल रिवॉर्ड, स्पेशल रिवॉर्ड में हमने इसमें एक कैटेगरी और बनाई है बच्चों के लिए, जिसमें लैपटॉप, स्मार्टफोन, स्मार्ट वॉच वो भी हम बच्चों को देने जा रहे हैं। तो इस एग्ज़ाम में बहुत से प्राइज बच्चों को जीतने के लिए ऑफर हमने किए हुए हैं। एग्ज़ाम की जैसे मैं बता रहा हूँ कि जो नेक्स्ट डेट कमिंग 16 अक्टूबर आने जा रही है, इसके बाद भी क्योंकि अभी हमारी टीम पूरे इंडिया में स्कूल में विजिट कर रही है, तो वहाँ से स्कूल के प्रिंसिपल का, टीचर्स का और बच्चों के हमें बहुत से सपोर्ट मिल रहा है और उनके एक, उनका एक एडवाइस मिल रही है हम लोगों को कि अभी स्कूल में अपने अपने एक्टिविटी चल रही है, तो वो चाह रहे हैं कि इसकी एक बफर डेट और हम लोग डिसाइड करें। तो हम लोग एक चाह रहे हैं कि इसकी एक बफर डेट और डिसाइड करें। मैनेजमेंट से अभी हमने डिस्कस करने के बाद इसकी एक डेट हमने स्टार्ट की है 6 नवंबर, यानी 6 नवंबर को भी हम लोग एग्ज़ाम दोबारा करवाएंगे। तो अभी जो डेट्स आ रही, जिन बच्चों ने फॉर्म भर दिए हैं वो 16 नवंबर को, सॉरी 16 अक्टूबर को ऑनलाइन एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट कर सकते हैं संडे के दिन। उसके बाद भी जो बच्चे चाहते हैं इस एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट करना, जैसा कि हमें इन्फॉर्मेशन अलग अलग सोर्स के माध्यम से मिल रही है कि पेरेंट्स चाहते हैं कि इसकी एक डेट और डिसाइड की जाए, तो 6 नवंबर भी एक डेट हमने इसमें डिसाइड की है। उस डेट में उसके लिए ऑनलाइन स्टार्ट हम लोग 16 के बाद इसके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर देंगे। तो जो बच्चे आगे भी चाहते हैं Resonance का रेजो स्टार्ट एग्ज़ाम देना, वो एग्ज़ाम 6 नवंबर को दे सकते हैं। और सबसे अच्छी बात है, किसी भी बच्चे को अपने टैलेंट को निखारने के लिए एक किसी न किसी एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट करना ज़रूरी होता है। तो ये एक एग्ज़ाम है स्टूडेंट टैलेंट रिवॉर्ड एग्ज़ाम। इसके माध्यम से बच्चे, ये एक, एक सपोज एक बेंच मार्किंग एग्ज़ाम है। इस एग्ज़ाम के माध्यम से बच्चे अपनी स्थिति, अपनी क्या किस पोजीशन में वो है उस क्लास में, उस स्टेट में और पूरे देश में उसकी क्या पोजीशन है, वो इस एग्ज़ाम के माध्यम से बच्चा प्राप्त कर सकता है। तो मेरा सभी से निवेदन है, बच्चों से, पेरेंट्स से और स्कूल, और भी स्कूल अगर हमसे जुड़ना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट पे आके हमारा एड्रेस दिया हुआ है, वहाँ पे हमारे नंबर दिए, वहाँ के हमें बता सकते हैं। अगर वो भी स्कूल में अपने स्कूल में एग्ज़ाम कंडक्ट कराना चाहते हैं तो करा सकते हैं। बाकी ऑनलाइन एग्ज़ाम पूरे देश में हो रहा है, तो सभी के लिए बेस्ट विशेष, इस एग्ज़ाम में जितना ज़्यादा हो सके पार्टिसिपेट करें और अपने करियर को एक नई ऊंचाई, नई पहचान दें। Thank you.